आ, इसके अंदर ना आ, बता दे बता दे, चलो ये भी आज टॉपिक खत्म ही करते हैं, मतलब चैप्टर खत्म ही हो रहा है तो खत्म करो सर। ठीक है सर, पहले कॉन्सेप्ट है ना हर बार की तरह। अब हमारी जो इनकम है ना, हमारी इनकम, इनकम, अब इनकम दो तरीके के होते हैं सर। दो तरीके की इनकम, बिल्कुल सर, दो तरीके की इनकम है। एक इनकम है हमारा टैक्स फ्री, टैक्स फ्री मतलब सर टैक्स फ्री का मतलब, मतलब सरकार इस पे बोलती है हम आपसे टैक्स ही नहीं लेंगे। जैसे क्या क्या, जैसे गवर्नमेंट के कुछ बॉन्ड हैं, जैसे सर आपके एलआईसी के पैसे, जैसे सर आ, तीन आएगा ना, आप पीपीएफ में रखते हो पूरा टैक्स फ्री रहता है। जैसे सर अगले सेमेस्टर में वैसे इनकम टैक्स में पढ़ा था आपने, जिस जिस पे टैक्स फ्री होता है, बहुत सारे ऐसे बॉन्ड्स वगैरह होते हैं, गोल्ड बॉन्ड है, बहुत सारी ऐसी चीज है जिसके ऊपर टैक्स गवर्नमेंट लगाती नहीं है, बोलती है भैया टैक्स फ्री है। सर ऐसा क्यों करती है सरकार के टैक्स फ्री कर देती है? उनका एक उद्देश्य होता है कि लोग बाग इसमें पैसे लगाएँ और हमें फंड मिले, हमें बाहर से कर्जा लेना ना पड़े। अभी गवर्नमेंट ने बोला कि चलो हम तुम्हें ना आठ परसेंट का रिटर्न देते हैं, बैंक आपको सात परसेंट दे रहा है, हमारे बॉन्ड में लगाओ आठ परसेंट। आप बोलोगे यार कौन लगाएगा, लेकिन बड़े बड़े जितने बिजनेसमैन होते हैं उनको लगाना है सौ करोड़, सौ करोड़ का आठ परसेंट कितना होता है, आठ करोड़, और आठ करोड़ पे अगर वो टैक्स देने लगेंगे तो मैं सीधा सीधा मोटा मोटी बताऊँ तो आठ करोड़ पे तीस परसेंट टैक्स जाएगा और सरचार्ज वगैरह लग के करीब करीब ढाई करोड़ रुपए का टैक्स लग जाता है उनपे। गवर्नमेंट ने बोला इतने बड़े बड़े आदमी यहाँ पैसा इसलिए एफडी में नहीं रख रहे या यहाँ नहीं लगा रहे क्योंकि उनको टैक्स देना पड़ा। बोला इसमें हमारे गवर्नमेंट बॉन्ड में लगाओ, हम आपको टैक्स फ्री कर देंगे, इस पर कोई टैक्स लगेगा ही नहीं, कैपिटल गेन भी नहीं लगेगा। तो इस तरीके से बच जाते हैं उनके पैसे। तो ये टैक्स फ्री है। और कुछ होता है हमारा टैक्सेबल इनकम, टैक्सेबल इनकम, ठीक है ना, कुछ है टैक्स फ्री और कुछ है टैक्सेबल। अगर मैं बोलूं कि मेरी टैक्स फ्री की कमाई नाइन परसेंट है और मैं बोलूं मेरी टैक्सेबल इनकम की कमाई दस परसेंट है, तो आपसे मैं सवाल पूछना चाहता हूं, बताइए आपके लिए कहां इन्वेस्टमेंट करना बेटर है? तो बोलोगे सर ऐसे थोड़ी ना कंपैरिजन कर सकते हैं, कंपैरिजन तो हो ही नहीं सकता, ये टैक्स फ्री रिटर्न है और ये टैक्सेबल इनकम है, यहाँ पे जितना भी मैं पैसा कमाऊँगा फिर उसके ऊपर मुझे सरकार को टैक्स देना पड़ेगा और फिर नेट में जितना बचेगा वो कैलकुलेट कर सकता हूं। और सर ये वाला जो है, ये वाला तो टैक्स फ्री है, इस पे तो टैक्स देना ही नहीं, एक तरीके से मान के चलो नौ परसेंट पे टैक्स भी लगा चुकी है सरकार। ओहो, यानी जिसके ऊपर टैक्स लग चुका होता है, जिसके ऊपर टैक्स नहीं निकालना, टैक्स लग चुका है, उसको बोलते हैं पोस्ट टैक्स, पोस्ट टैक्स। और जिसके ऊपर टैक्स लगना है उसको बोलते हैं प्री टैक्स, प्री टैक्स, समझे साहब, उसको बोलते हैं प्री टैक्स। अब मुद्दे की बात आती है सर, कंपैरिजन कैसे करें। अब कंपैरिजन करने के दो ही मुद्दे हैं, या तो मैं इसको क्या कर दूं, ये आपका पोस्ट टैक्स है और इसको भी मैं पोस्ट टैक्स बता दूं। पोस्ट टैक्स क्यों है सर, क्योंकि इस पर टैक्स लगेगा ही नहीं, टैक्स वैक्स सब कुछ करके फ्री हो गया तो मतलब लगेगा नहीं। तो या तो मैं इसको पोस्ट टैक्स बना दूं या फिर मैं इसको प्री टैक्स बना दूं। अब इसको पोस्ट टैक्स बनाने का क्या होता है, हमने बहुत बार सीखा है, क्या होता है आपका इंटरेस्ट और वन माइनस में टी कर दोगे तो दैट इज पोस्ट टैक्स। इसको पोस्ट टैक्स किया और इसको पोस्ट टैक्स किया, कंपैरिजन कर लो सर। जैसे सर, जैसे मान लिया जाए ये दस परसेंट है, मैंने तीस परसेंट का रेट रखा है, तो दस वन माइनस में पॉइंट पॉइंट थ्री, तो ये आ गया सेवन परसेंट। ओहो सर, यहाँ तो सेवन परसेंट रिटर्न है और यहाँ पे पोस्ट टैक्स नाइन परसेंट है, तो ये वाला अच्छा है, इसको एक्सेप्ट करो ना। तो एक तो ये तरीका हो गया। दूसरा तरीका हो गया, हम क्यों ना ये पोस्ट टैक्स है एक तरीके से, तो इसी को प्री बना ले। इसको प्री बनाने का तरीका इंटरेस्ट डिवाइडेड बाय वन माइनस में टी। सर यहाँ पे प्री कैसे बना, नाइन वन माइनस में zero point three, nine one minus में जीरो थ्री, ये प्री बनाने का तरीका है सर, ये प्री बनाने का तरीका है। तो नाइन डिवाइडेड बाय पॉइंट सेवन, तो ये आ गया बारह परसेंट, बारह पॉइंट एट फाइव। तो ऐसे भी देख लो चाहे वैसे देख लो, अगर आपने इसको प्री बनाया तो इसका कंपैरिजन साहब, अब कलर से कलर मिला लेना, इसका कंपैरिजन सीधा इससे होगा, क्योंकि ये कोई ऐसा है सर टैक्सेबल इनकम है, अभी टैक्स लगेगा, यानी इसके ऊपर प्री है, और ये भी क्या हो गया सर प्री, तो भी ये बेस्ट है। अब इसको आप कलर से कलर मिला लो, रंग से रंग मिला लो, और अगर इसको देखा जाए तो इसको कंपैरिजन किससे करोगे सर, इससे करेंगे, तब भी ये बेटर है। यानी हर हाल में मेरे वाले एग्जाम्पल में तो बेटर हमारा कौन सा है सर, ये वाला पोर्शन बेटर है। अच्छा सर, यानी प्री टैक्स और पोस्ट टैक्स का बस पंगा है। बिल्कुल, अब अगले एग्जाम्पल में आ जाते हैं, जल्दी जल्दी से फटाफट से देख लेते हैं ये क्या बोलना चाह रहा है। मैंने दोनों से बता दिया है। कहता है mister X two investment option है, भैया इसके पास दो ऑप्शन है, ये बड़ा कंफ्यूज इंसान है। बोलता है ऑप्शन नंबर वन, वन क्या दिया भैया ऑप्शन नंबर वन, कहता है कि इन्वेस्ट हम दस सालों तक करेंगे और फ्री आ, मतलब कि कौन सा टैक्स फ्री आरईसी बॉन्ड के अंदर, और प्रोवाइड एनुअल 8.125। बोलता है कि भैया 8.125% का हर साल का ब्याज मिलेगा और इसके ऊपर हमें टैक्स फ्री का मतलब टैक्स नहीं देना, टैक्स नहीं देना, जब टैक्स ही नहीं देना तो एक तरीके से ये पोस्ट टैक्स हो गया। ये कौन सा हो गया सर, ये पोस्ट टैक्स हो गया एक तरीके से देखा जाए तो। ओके सर, आगे कहता है दूसरा ऑप्शन है फिक्स डिपॉजिट कर दो बैंक में, Option number two, FD कर दो बैंक के अंदर दस परसेंट इंटरेस्ट मिलेगा आपको, दस परसेंट इंटरेस्ट मिलेगा। ओहो, इसके ऊपर यानी ये इसके ऊपर आफ्टर टैक्स है, यानी ये प्री है, प्री टैक्स, इस पे टैक्स लगना बाकी है। और let's assume mister X thirty percent tax bracket आता है, assume there is no surcharge ही नहीं है, सरचार्ज वाली बात तो आपको आएगा भी नहीं वैसे भी। Do you think mister X should invest in fixed deposit because of provide higher interest, show the relevant calculation. Okay, तो ये कौन सा है सर, ये कौन सा है, ये पोस्ट टैक्स है, और ये कौन सा है, प्री है। तो हम एक काम नहीं करें, इसको भी पोस्ट बना ले। ओके सर, इसको भी पोस्ट बना लीजिए आप। चलिए, पोस्ट बनाने का क्या तरीका होता है, इंटरेस्ट वन माइनस में टी, यानी सर दस परसेंट और तीस परसेंट रेट है तो one minus zero point three, तो सर ये आ गया सात परसेंट। यानी अगर आप एफडी में जमा करेंगे पैसे, एफडी के अंदर पैसे जमा कर-, जमा करेंगे तो आपको सात परसेंट मिलेगा। और वही आप जमा कहाँ पे करते हैं सर, वही जमा करते हैं आप कहाँ, बॉन्ड में, तो आपका रिटर्न पोस्ट पहले से ही था, पोस्ट पहले से था तो एट परसेंट है। तो भैया बेस्ट कौन सा है, तो मेरा जवाब होगा एग्जामिनर को बेस्ट ये वाला है एज पर पोस्ट कैलकुलेशन। लेकिन सर अगर मैं प्री कैलकुलेशन भी पूछ लूं तो बता पाओगे? जी बता देंगे, प्री भी बता देंगे। सर ये जो हमारा दस परसेंट था ये प्री था पहले से और ये पोस्ट था, तो इसको पोस्ट प्री कैसे करेंगे, eight point one two divided by one minus zero point three, zero point three, zero point three, eight point one two. दो ऑप्शंस है, मगर मैं कंफ्यूज ना हो जाऊं, मेरा मन तो नहीं कर रहा था बताने का, लेकिन मैंने बता दिया। ये आ रहा है हमारा ग्यारह परसेंट, यानी सर ये ग्यारह परसेंट और ये दस, तब भी हम यही चूज करेंगे। तो क्या कहता है कि do you think mister X should invest in FD? मैंने बोला no, mister X should not be invest in the FD because of the less interest from, uh, किससे, आरईसी बॉन्ड से, और रेलिवेंट कैलकुलेशन ये दिखा देना, दैट्स इट। ये भी पॉइंट हमारा कवर हो गया, छोटे-छोटे जितने पॉइंट रह रहे थे उस पॉइंट को भी हमने कवर कर लिया है। किसी को दिक्कत, किसी बच्चे को बताइए फटाफट, किसी स्टूडेंट को कोई दिक्कत बता दीजिए झटपट से। सर एक बार कंक्लूजन वापस बता दो। कंक्लूजन, कंक्लूजन देखिए आपकी किताब में हालांकि लिखा होगा, मैं किताब से भी पढ़ देता हूं, और जो मैंने बताया कि बेस्ट ऑप्शन इज कि आपको आरईसी बॉन्ड में पैसे इन्वेस्ट करना चाहिए बिकॉज ऑफ वहां पे हायर रेट ऑफ इंटरेस्ट है रेदर देन फिक्स्ड डिपॉजिट में। और आपकी किताब की, क्योंकि मैं पूरा का पूरा आपको देखो किताब में से ही करा रहा हूँ, और कोई नोट्स वोट्स की बात करें तो जो मैं पढ़ा रहा हूँ सिर्फ ये नोट्स माना जाता है, बाकी हम अपनी तरफ से कोई क्वेश्चन ना दे, यही कोशिश रहता है कि क्वेश्चन सारी किताब से कराएं, बच्चों को बाहर भटकना ना पड़े।
तो इसलिए किताब और टेन ईयर में अपने क्वेश्चंस में डाल ही देता हूँ अलग से। तो कौन सा क्वेश्चन नंबर है भैया? क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन ये रहा, ट्वेंटी वन है, नाइनटीन ट्वेंटी, ये रहा ट्वेंटी वन। कहता है do you know investment public provident fund exam, अरे ये पता नहीं क्या बता रहा है। This can be compare with the ten percent pre tax rate, पता नहीं क्या क्या बोल दिया इसने। Since eight point one two percent more than seven percent mister X should be invest opt R E C bond. बस इतना सा कंक्लूजन इसने लिखा है और कुछ भी ज्यादा नहीं लिखा है, बस छोटा सा कंक्लूजन जो आप लिख सकते हैं। ऑप्शन नंबर वन तरुण का कहना है। चलिए सर समझ में आ गया। अगले क्वेश्चंस पे, ये होमवर्क में दिया था, ये क्वेश्चन थ्री पॉइंट वन पहले दिया था जो कि सिर्फ एच पी आर वगैरह निकालना था, डिविडेंड यील्ड निकालना था, हो चुका है ये भी। सर ये भी पहले दिया था, ये भी क्वेश्चंस हो चुका है होल्डिंग पीरियड निकालने का। सर ये क्वेश्चंस सिक्स मंथ्स जीरो और कूपन बॉन्ड अवेलेबल नाइन्टी सेवन, ये होमवर्क में रहेगा साहब, अभी करवाया है, आज करवाया है ये होमवर्क, जो कि मैंने होल्डिंग पीरियड रिटर्न वाला करवाया इसलिए होमवर्क नहीं दिया, तो होमवर्क आज का हो गया ये। इसके बाद सर ये हो चुका है ऑलरेडी, बैड गुड ये भी हम कर चुके हैं ऑलरेडी। सर ये भी पूरा क्वेश्चन हो चुका है, कोई रह ना गया हो, बस यही चेक कर रहे हैं। वैसे मुझे तो लगता है सारे कॉन्सेप्ट लगभग ये भी हो चुका है हमारा। और, और कैलकुलेट एडजस्टेड रिटर्न ये वाला रह गया, ये वाला पेंडिंग है, एडजस्टेड रिटर्न पेंडिंग, मैं इसको पेंडिंग में डाल देता हूँ, पेंडिंग। इसे हम अगले class के अंदर जब न्यू चैप्टर करेंगे उसके अंदर हम कवर करेंगे इसको। बस ऊपर वाला पार्ट हो गया, ये पार्ट पेंडिंग है, ये हो चुका है हमारा। पोर्टफोलियो बीस हज़ार, eight point five percent, expected return twelve percent, what is the expected return of portfolio, ये भी कर चुके हैं होमवर्क में, ये भी हो गया सर, ये भी हो चुका है, आ, ये भी हो चुका है, ये भी कर लिया हमने। S D return more risky, C O V निकालते थे, ये भी हो चुका है। हम्म, ये भी हम नेक्स्ट class में करेंगे, मतलब कि न्यू चैप्टर के अंदर इसे कवर करेंगे, ज़्यादा डिटेल में वहाँ समझ में आ जाएगा। चलो सर ये भी होमवर्क में दे दें सर। हाँ ये आज करवाया है, थोड़ा सा अलग क्वेश्चन है, ये होमवर्क है प्रॉब्लम, अभी जो करवाया था हमने इतने सारे फॉर्मूले वाला। सर ये भी कर लेंगे, invest to deposit tax free, ये भी होमवर्क अभी अभी करवाया है रिसेंट में, पहले रह गया तो अब होमवर्क में मिल गया सर। आ, इसके अंदर टी बिल एक्सेप्टेड, Calculate H P R each of scenario, सभी में बताना है, ये होमवर्क में रहेगा, पहले कर चुके हैं। एक्सपेक्टेड रिटर्न आज कर लिया हमने, rate of return, risk premium और ये ये आप करेंगे, ठीक है ना। बस लास्ट ही क्वेश्चन था ये। तो लगभग लगभग सर हम सारे टॉपिक कर चुके हैं, दो छोटे छोटे क्वेश्चंस रह गए हैं जो कि अगले चैप्टर के अंदर कवर होगा। ये चैप्टर हमारी तरफ से खत्म हो जाता है, बस एक एडजस्टमेंट वाला रहता है सर। 3.12 प्रॉब्लम, 3.12 प्रॉब्लम, पॉइंट फोर, 3.12, हाँ रुक जाइए रुक जाइए, 3.12 point number 4, coefficient correlation between the return and security. हाँ जी, ये कोफिशिएंट यही, ये भी नेक्स्ट में ही होगा, क्योंकि अगला तो कोरिलेशन का भंडार है अगले वाले टॉपिक में, तो उसको करेंगे तो ये तो बच्चे वाला काम रह जाएगा, ये भी हो जाएगा, इसलिए अभी हम इसको नहीं लेना चाहते, वो सीक्वेंस में आएगा, ठीक है। कोरिलेशन एंड कोएफिशिएंट ये अगले चैप्टर के अंदर जो पोर्टफोलियो एनालिसिस है, पहला ही टॉपिक यहीं से स्टार्ट होता है, तो वहां कवर हो जाएगा। तो जो छोटे छोटे पॉइंट सर, आ, दो तीन पॉइंट्स रह गए हैं, वो पॉइंट अगली class के अंदर कवर अप करेंगे सर। नेक्स्ट class मैं आप लोगों की संडे रख रहा हूं सर, बताइए संडे कब रखेंगे? कल सैटरडे है और सैटरडे मेरी दो क्लासेस, एक शाम को एक सात बजे शाम को, दो क्लासेस है, और कल सुबह मैं मॉर्निंग में class रख नहीं पाऊंगा। Next class timing Sunday, Sunday भी मंडे भी, संडे, संडे कब रखें class? बारह एक दो तीन चार बजे, फोर ओ क्लॉक। अगर कोई टाइम चेंज हुआ, संडे class 100% गारंटीड है, लेकिन अगर कोई भी टाइम चेंज हुआ आपको दो घंटे पहले अपडेट मिल जाएगा एप्लीकेशन में, परेशान बिल्कुल भी मत होइएगा। वैसे तो चार बजे फिक्स कर देते हैं, ठीक है। आरिफ ने तो पहले ही कर दिया सर आप चले जाओ, गुड नाइट, <laughs> ठीक है। तो चलिए very very good night, take care, पढ़ते रहिए। डेट शीट आ चुकी है, मैंने डेट शीट पे यूट्यूब पे वीडियो भी डाल दिया है, आप देख सकते हैं। और डेट शीट आपके एप्लीकेशन में नहीं डाला क्योंकि थोड़ा बहुत इश्यूज चल रहे हैं एप्लीकेशन के साथ। हाँ ना हाँ ना, कल शाम तक बोल रहे हैं कि अपडेट हो जाएगा। सर संडे मत रखो, जीएसटी भी होता है। ओहो, संडे देख लेंगे कितने बजे जीएसटी है। बाकी मैं रख रहा हूँ class, अगर कुछ वही बोला टाइम ऊपर नीचे हुआ तो उसके हिसाब से मैनेज कर लेंगे। सैटरडे इसलिए नहीं रख सकता, सैटरडे मॉर्निंग मैं हूँ नहीं और इवनिंग में मेरी ऑलरेडी चार घंटे की क्लासेस है, तो मैं ये नहीं चाहता कि आपको बिल्कुल एकदम लास्ट में लूँ थकने के बाद, तो मज़ा नहीं आता। जैसे क्लासेस लेने का तभी मज़ा है जब मैं स्टार्टिंग में लूँ आपकी क्लासेस और एनर्जेटिक तरीके से लूँ और न्यू सब्जेक्ट को अच्छे तरीके से आपको पढ़ाऊँ, ठीक है। इसलिए मैं कोशिश करता हूँ कि इस टाइम पे इस वाली class को रखूं जिससे पहले मेरी कोई class ना हो जनरली।
ठीक है, तो चलिए sir, very very good night, take care, मिलते हैं हम नेक्स्ट class के अंदर। नेक्स्ट class हमारी कब होगी सर? नेक्स्ट class हमारी सेम टाइम पे, और जो टाइम बताया है उसी पे लेंगे।